हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो डिजैनिंग टूटोरियल्स आज हम अपनी इस सॉफ्ट्वेर में देखेंगे ट्रांस्पेरेंस इफेक्ट्स टूल्स को और किस तरह से अच्छी तरह से यूज किया जा सकता है चले सबसे पहला हम एक इमेज इंपोर्ट कर लेते हैं तो फ्रेंड्स ही हमारी में इंपोर्ट हो गया है अब आप इसका साइज चाहे तो छोटा कर सकते हैं मैंने इस डॉक्यमेंट का भी साइज ले लिए है 6x4 इन इमेज का भी साइज है 6x4 इंचिस तो अब इस इमेज पे हम एक और इमेज इंसर्ट करेंगे ट्रांसपेरेंस इफेक्ट टूल्स का यूज करके उसे इस इमेज में मर्ज करेंगे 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 मैंने इसका भी साइज छोटा कर दिया है अब ट्रांसपेरेंस इफेक्ट का यूज करके इस इमेज को हम दूसरे इमेज में मर्ज करेंगे मर्ज करने के लिए सबसे बले ट्रांसपेरेंस इफेक्ट लिनियर प्रोसेस करेंगे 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 बले गेक्ट करेंग Nebraska तो प्रेंट सबसे पहले हैं पारो क्लिप एफेक्ट का यूज करके इसे इस शेप में इंसर्ट कर देंगे इसे भी हम पावर क्लिप एफेक्ट का यूज करके इस शेप के अंदर इंसर्ट कर देंगे जो भी काम करना है वह हम पावर क्लिप एफेक्ट के अंदर में काम करेंगे प्लस प्रेस करके हम इसे एक और कॉपी कर लेंगे इसका पुजीशन चेंज कर देंगे अब चाहिए इसे स्मॉल भी कर सकते हैं अब जहां चाहिए इसे प्लेस कर सकते हैं अब जहां चाहिए इसे प्लेस कर सकते हैं तो फ्रेंट्स यह ट्रांस्परेंस इसक्ट यूस करने के बाद हमारा इमेज कुछ इस तरह से दिखाई देगा एक इमेज पर किस तरह समने दुसरा इमेज मर्च किया है अगर कोई वीडियो चे लागा हो तो प्लीस सब्सक्राइब आ चैनल लाइक एंड शेयर थैंक यू अगर कोई